हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम welcome to my YouTube channel. कैसे हो आप लोग? ठीक होंगे ना? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और मुझे आप लोगों से एक छोटी सी बात करनी है कि कल मैंने दो वीडियोस लगाई थी, तो मुझे ये कहना था कि हर बंदे के अपने रिलीजियस फेथ और थॉट्स और बिलीव्स होते हैं, तो किसी को कोई हक नहीं पहुंचता कि वो किसी को हर्ट करे। अगर आपको कोई चीज़ अच्छी नहीं लगती तो आप बहुत आराम से उसे इग्नोर कर सकते हो, लेकिन आपको हेट comment करने का या फिर कोई भी बुरी बात करने का कोई हक नहीं है। और मैंने ऐसा कुछ भी पोस्ट नहीं किया था जो कि हमारे रिलीजन के ख़िलाफ़ हो। अगर आप लोग खुद देखें तो जो लोग मुस्लिम हैं उनकी बात कर रही हूँ मैं, तो यहाँ पे कितने नात होते हैं जो ऐसे अल्लाह माफ़ करे जैसे डांस करके और झूम झूम के नातें पढ़ रहे होते हैं, तो क्या वो सब ठीक है? और मैंने जो वीडियो लगाई थी उसमें कौन सी बेअदबी हो रही थी? हाँ, वो सॉन्ग के ऊपर वीडियो थी, यानी कि उसमें एडिट हुआ था, लेकिन इसमें ऐसा भी तो कुछ भी नहीं था। कौन सा डांस हो रहा था या कौन सी वल्गर चीज़ थी जो कि कुछ लोगों को ऐसे मिर्ची लग रही थी? तो अगर आप लोग समझ नहीं सकते तो प्लीज़ उस चीज़ को इग्नोर करें, आपको कोई चीज़ पसंद नहीं है। और वैसे भी आप लोग कितने अच्छे मुस्लिम हैं ये आपको पता होगा, लेकिन आपको कोई हक नहीं है कि आप दूसरे के वो जज करें कि वो कितना अच्छा मुस्लिम है या कितना बुरा है, क्योंकि दिल में क्या है वो तो अल्लाह जानता है, आप लोग नहीं जानते। और एक मुस्लिम होने के नाते अगर मुझे वो चीज़ सही लगी थी तो ही मैंने उसको पोस्ट किया था। तो अगर आपको नहीं समझ आ रही तो आप लोग प्लीज़ चुप रहा करें और आपको कोई हक नहीं पहुंचता ऐसे किसी की इंसल्ट करने का। I hope कि अगर कोई सुन रहा है जिसने ऐसा काम किया था तो वो समझ जाएगा, और ना भी समझे तो कोई बात नहीं, मेरा दिल साफ़ है और मैंने कोई भी गलत नीयत से काम नहीं किया था। तो बाकी सब ने अल्लाह को अपना अपना जवाब देना है। तो चलिए हम अपनी स्टोरी जिसका नाम लिटिल एरोगेंट है उसकी तरफ चलते हैं। और अगर आपको स्टोरी पसंद आए तो प्लीज़ like और comment करके मुझे ज़रूर बताइएगा। तो अब हम क्या देखते हैं कि शू यांग जो कि वांग जी के घर में गेस्ट है वो आ चुका है और वो उसकी भाभी का कज़न है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा फ्लर्टी और बहुत ज़्यादा बिगड़ा हुआ लड़का है जो कि बस विंग के ऊपर बुरी नज़र ही रखता है। और हमारा वांग जी वो तो बस बिल्कुल बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाता है। वो कितनी बार ही नोट कर चुका था कि जब भी विंग शोयांग के आसपास होता था वो तो बस उसे घूरे ही जाता था, और बेचारा बुद्धू सा विंग वो तो इस बात को नोट ही नहीं करता था। लेकिन वांग जी उसकी तो तेज़ उकाब जैसी आंखें जैसे सभी नोट कर रही थी। और आज सुबह जब वो स्कूल जा रहा था उसने विंग से कहा, देखो विंग मैं तुम्हें बता रहा हूँ, बेशक तुम होगी अल्फ़ा, लेकिन तुम्हें अकल की बहुत ज़्यादा ही कमी है। क्या हुआ? हाँ क्या हुआ, क्या मतलब है? तुम्हें नज़र नहीं आता वो तुम्हें कैसे घूर घूर के देख रहा होता है और तुम उसे कुछ कहते ही नहीं। लेकिन मैं तो गरीब हूँ ना। अरे गरीब गरीब क्या लगाई रखी होती है, जब देखो गरीब हूँ ना गरीब हूँ ना, क्या तुम्हारी कोई सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है? हाँ है तो, लेकिन मैं तो गरीब हूँ ना।
ओके फाइन, रहो गरीब, लेकिन कम से कम अपनी थोड़ी सी हिफाजत करना सीखो और लोगों की नज़रों को जज करना सीखो। देखो मैं कितना ज़्यादा समझदार हूँ, मुझे तो सब पता चल जाता है, तुम्हें क्यों नहीं समझ आता? मैं उसकी तरफ ध्यान ही नहीं करता, मैं तो बस आपकी सारी काम करता रहता हूँ ना, आपके कामों की तरफ मेरा ध्यान रहता, तो मैं किसी और तरफ ध्यान ही क्यों दूँ? हम्म बेटर। और अब विंग का जवाब तो जैसे वांगजी को अच्छा ही लगा था, यानी कि विंग का ध्यान तो कहीं और जाता ही नहीं है। और अब वांगजी ने सोचा था बेशक विंग कितना ही ज़्यादा बुद्धू, पागल और बेवकूफ़ ही क्यों ना हो, लेकिन वो किसी को इजाज़त नहीं देगा कि कोई उसके बेबी सिटर की तरफ आंख उठा कर भी देखे, चाहे वो शू यांग क्यों ना हो। और वो बड़ा है तो क्या हुआ, लेकिन वांगजी से ज़्यादा पावरफुल तो वो बिल्कुल नहीं होगा। और वांगजी तो बस यही सोच रहा था कि वो बस अपने विंग को प्रोटेक्ट करेगा। और अब वो स्कूल जा चुके थे और आज स्कूल में पता नहीं क्या हुआ जो वांगजी को वापस आते हुए बहुत ज़्यादा ही छींकें लगी हुई थी और विंग बार बार बस उसकी नोज़ ही साफ किए जा रहा था। अरे क्या हो गया आपको बाबा? पता नहीं क्या हो गया मुझे, बस मैंने जूस ही तो पिया था आज। और बस वो बोले जा रहा था और छींके जा रहा था। और विंग ने एक बार फिर से टिश्यू से उसकी नोज़ ही साफ की। लगता है आपको सर्दी हो गया है। अरे देख नहीं रहे, जुलाई है, इतनी ज़्यादा गर्मी है, मुझे सर्दी कैसे हो सकती है आज। और उसने फिर से छींक मारी और अब विंग बेचारा क्या ही कर सकता था। बाबा आप चुप हो जाएं, आपकी तबीयत ठीक नहीं है, चले हम डॉक्टर के पास चलते हैं। नहीं नहीं नहीं, मैं डॉक्टर के पास नहीं जाऊंगा, तुम्हें पता भी है उनके पास कितना बड़ा इंजेक्शन होता है। लेकिन वो इंजेक्शन तो आपको लगवाना पड़ेगा ना बाबा। लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा ही डर लगता है, मैं नहीं लगवा सकता। नहीं बाबा, आप तो कितने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो और आप तो कितने ज़्यादा अच्छे हो, आपको लगवाना पड़ेगा। अब विंग उसे प्यार से समझा रहा था, ठीक है मैं चलूँगा, लेकिन फिर तुम मेरे साथ चलोगे ना? हाँ हाँ मैं तो आपके साथ ही हूँ ना बाबा। अच्छा ठीक हो गया। और अब वांग जी तो बहुत ज़्यादा बुखार में तप रहा था और उसको ज़ुकाम भी हो रहा था। विंग उसे लेके अब डॉक्टर के पास आ चुका था और उनके कार्ड्स भी जैसे उनके साथ ही थे। विंग उसे लेके अंदर चला गया क्लिनिक में और डॉक्टर ने उसका फीवर चेक किया। हम्म, बहुत ज़्यादा ही फीवर हो गया है। क्या खाया था आपने? कुछ भी नहीं, मैंने तो बस ऑरेंज जूस ही पिया था आज। और अब वो जैसे अपनी सारी नोज़ी डॉक्टर पे गिरा चुका था और विंग एकदम से एम्बेरस हो गया। सॉरी सर, मैं अभी साफ़ कर देता हूँ। और अब वो उठ के डॉक्टर का कोट ही साफ़ करने लगा था। इट्स ओके, कोई बात नहीं, लगता है बच्चे की तबीयत ज़्यादा ही ख़राब है। अरे बच्चा कहाँ, किसको कहा बच्चा तुमने? मैं बच्चा नहीं हूँ, मैं गोल्डी हूँ। खबरदार जो किसी ने मुझे बच्चा कहा तो। और अब वांगजी एकदम गुस्से से बोलना शुरू हो गया था और उसकी छींकें तो जैसे गायब ही हो गई थी।
अच्छा तो गोल्डी चलो मेरी तरफ बैक करो, तुम इंजेक्शन लगा। अरे अरे क्यों, वहाँ क्यों, बाजू पे लगा दो ना। नहीं ये इंजेक्शन थोड़ा ज़्यादा ही थोड़ा पेनफुल होने वाला है तो आपको यहाँ पे लगा। ओ नो मैं नहीं लगवा सकता। बाबा आप तो कितने ज़्यादा बहादुर हो, आप लगवा लो ना प्लीज़ मेरे लिए। और अब विंग ने कहा था और विंग ने कहा था तो वांग जी क्यों नहीं मानेगा। और उसने एकदम से कहा ठीक है मेरे पास आके बैठो। और विंग ने ऐसे जैसे उसको गले लगा लिया था और वांग जी ने एकदम से उसे टाइट ही हग कर लिया। ये डॉक्टर जल्दी से इंजेक्शन लगाओ और हाँ खबरदार जो मुझे देखने की कोशिश की या मुझ पर बुरी नज़र डाली तो। और डॉक्टर तो इस छोटे से लड़के की बड़ी बातें सुन के हैरान ही हो रहा था। ओके ठीक है मैं उधर मुँह करके लगा देता हूँ, ये ना फिर कहीं और लग जाए। नहीं नहीं इधर ही मुँह करके लगाओ, लेकिन मैंने बोला मेरी तरफ देखना नहीं और मेरा फ़ायदा उठाने की तो कोशिश भी मत करना। क्या मतलब है आपका? कुछ भी नहीं, जल्दी लगाओ। और फिर डॉक्टर ने उसे इंजेक्शन लगा दिया और वांग जी ने एकदम से चीख मार के जैसे विंग की नेक में ही अपना मुंह छुपा लिया था। वो नो से कितना ही ज़्यादा पेन हो रहा था और विंग बस फील ही कर रहा था उसकी गर्म गर्म सांसें अपनी नेक के ऊपर, अपनी चेस्ट के ऊपर। और आप इतना ज़्यादा करीब होने की वजह से विंग उसकी सेंट को और अच्छे से फील कर सकता था और उससे पता नहीं क्यों ये सेंट कुछ ज़्यादा ही इंटॉक्सिकेटेड लग रही थी। ये सब क्या हो रहा था उसके साथ? क्या वो इस छोटे से लड़के से अट्रैक्ट हो रहा है? नहीं नहीं, क्या सोच रहे हो विंग तुम, तुम्हारा दिमाग तो ख़राब नहीं हो गया? वो बस वांग जी को अपने साथ लगाए अजीब सी सोचों में गुम हो गया था। ये क्या हो रहा है? ये उसे उसकी सेंट इतनी ज़्यादा अजीब क्यों लग रही है और वो क्यों इसकी तरफ अट्रैक्शन फील कर रहा था? और वांग जी ने उसकी तरफ देखा। ओल्डी चलो अब यहाँ से चलते हैं, नहीं तो डॉक्टर मुझे और इंजेक्शन लगा देगा। और वांग जी की आवाज़ जैसे उसे ख्यालों की दुनिया से बाहर ले आई थी। हाँ चले ना बाबा। और अब उसने बहुत मुश्किल से गोलू मोलू से वांग जी को उठाया और उसे ले गया। वो कार में आ चुका था, उसने मेडिसिन भी हाथ में पकड़ ली थी। और अब वांग जी तो जैसे विंग की गोद में सर रखे लेटा ही हुआ था और वो बहुत ज़्यादा रो रहा था, साथ में सू सू भी किए जा रहा था। अरे बाबा क्या हो गया, एक इंजेक्शन ही तो था। हाँ इंजेक्शन ही था, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा इंजेक्शन से पेन होता है, मुझे बहुत ज़्यादा ही डर लगता है। वैसे मैं बहुत ज़्यादा बहादुर हूँ, मुझे किसी चीज़ से डर नहीं लगता, लेकिन इंजेक्शन बस ये मेरी सबसे बड़ी वीकनेस है, मैं बस लगवा ही नहीं सकता। कोई बात नहीं बाबा, थोड़ा सा पेन हुआ लेकिन आप ठीक हो जाओगे, देखना है।
हम्म हो जाऊंगा ठीक अगर तुम मेरा ख्याल रखोगी। अरे बाबा मैं क्यों नहीं ख्याल रखूँगा आपका, मैं हूँ इसीलिए कि आपका ख्याल रखूँ। आप टेंशन नहीं लें, आप बस आराम करें। और अब थोड़ी देर के बाद वो घर पहुंच ही चुके थे और वांग जी बेचारे को तो बहुत ज़्यादा बुखार हो रहा था। विंग ने उसे कहा कि उसे पहले कुछ खा लेना चाहिए ताकि वो मेडिसिन ले ले फिर आराम करे। और उसने।
चेयर पे वांगजी को बिठा दिया था और शू यांग भी वहीं पास में बैठा था। और आज जैसे उनकी पूरी फैमिली घर पे थी लंच पे और आज काका भी थे और उनकी वाइफ भी। उन्होंने पूछा, क्या हुआ तुम्हें बेबी, तुम ठीक तो हो? हाँ काका, बस मुझे थोड़ा फीवर हो गया है और ज़ुकाम भी हो गया है। अच्छा चलो मैं तुम्हें डॉक्टर के पास ले चलता हूँ। उसके भैया एकदम से परेशान हो गए। नहीं, मैं विंग के साथ चला गया था, मैंने मेडिसिन ले ली और इंजेक्शन भी लगवा लिया। और अब उसकी भाभी ने उसकी तरफ हैरानी से देखा, क्या तुमने इंजेक्शन लगवाया? हाँ। अरे वाह, ये तो बहुत बड़ी बात हो गई। और अब विंग उसके लिए सूप बना के लाया था, बना के थोड़ी लाया था, उसने तो बनवाया ही था ना। और अब उसने जैसे वांगजी के पास बैठ के उसे वो थोड़ा थोड़ा सूप पिलाना ही शुरू कर दिया था। और शू यांग बस उसकी तरफ ही देख रहा था। विंग कितना ज़्यादा केयरिंग था और कितनी ज़्यादा फिक्र थी उसके लिए चेहरे पे वांगजी के लिए। और शू यांग तो उसे देख ही जा रहा था कितना ज़्यादा क्यूट लड़का है। और अब वांगजी ने फिर से उसकी नज़रें नोट कर ली। ब्रदर, आपको कोई काम नहीं है मेरे बेबी सिटर को घूरने के अलावा? अरे मैंने क्या किया, मैं तो कुछ भी नहीं खा रहा था, मैं तो बस तुम्हें देख रहा था। देखो तुम्हारी नाक कितनी ज़्यादा लाल हो रही है ज़ुकाम की वजह से। हम्म ठीक है, आप अपना काम करें और प्लीज़ उसे घूरना बंद करें, वो मेरा है, ठीक है ना, समझ आ गई ना आपको? और शू यांग ने दूसरी साइड पे मुंह कर लिया और थोड़ी देर बाद उसने विंग को आवाज़ दी, विंग जाओ मेरे लिए और सूप लेकर आओ। और विंग पास जाने लगा था कि वांगजी ने एकदम से उसका हाथ पकड़ लिया। ब्रदर मैं आपको बता दूं, ये विंग कौन है, ये बेबी सिटर है और ये मेरा बेबी सिटर है, ये आपका कोई पर्सनल केयर टेकर या आपका सर्वेंट नहीं है, तो आपको जो भी मंगवाना हो आप प्लीज़ अंकल से बोल के मंगवा लीजिए। उसने दूसरे सर्वेंट की तरफ इशारा किया। और हाँ विंग, तुम्हें मैंने कितनी दफ़ा बोला है कि मैं तुम्हें ऑन करता हूँ, मैं तुम्हें यहाँ पे लेके आया हूँ, तो तुम बस मेरे काम करोगे और किसी के भी नहीं, समझ गए तुम? जी समझ गया। हम्म बेटर, चलो आप रूम में लेके चलो मुझे। और अब वो विंग के साथ अपने रूम में आ चुका था। विंग पास उसे बेड पे लिटा के उसके सामने बैठ गया था और वो आहिस्ता आहिस्ता साथ दबा रहा था। हम्म बेटर, चलो अब मुझे नींद आ रही है, सो जाओ मेरे पास। और हाँ मुझे अच्छे से हग करना, मुझे बहुत ज़्यादा सर्दी भी फील हो रही है। और आप विंग कर ही क्या सकता था, वो फिर से उसके साथ लेट चुका था और वांगजी ने फिर से उसको हग कर लिया। हम्म बेटर। और अब शाम को जब वो सारे बाहर आए हुए थे तो शू यांग ने फिर से विंग को देखा और उसे बुलाया। सो मिस्टर विंग, क्या करते हो तुम इसके अलावा? मैं बेबी सिटर हूँ, आप तो जानते ही हो। हाँ लेकिन इसके अलावा क्या करते हो?
मैं ऑनलाइन पढ़ रहा हूँ और जल्दी मेरा मास्टर्स कंप्लीट होने वाला है। ग्रेट, तो इसके बाद तुमने क्या सोचा है? हाँ मैंने सोचा है कि मैं, और अभी वो कुछ बोलने ही वाला था कि वांग जी फिर से वहाँ पे आ गया। क्या बातें हो रही हैं यहाँ पे, और विंग तो मुझे वहाँ पे अकेला छोड़ के आ गए थे, तुम्हें ज़रा भी ध्यान नहीं है कि मैं बीमार हूँ, तुम्हें मेरा ख्याल करना चाहिए, चलो मेरे साथ। और अब वो फिर से विंग का हाथ पकड़ कर उसे खींच के दूसरी साइड पे ले गया था और शू यहाँ वहीं पे खड़ा रह गया था। एक तो ये छोटा लड़का ना कभी मेरी सेटिंग होने ही नहीं देगा। वांग जी ने अब फिर से विंग को अपने पास बिठा लिया था और उसे बोला था चलो लैपटॉप लो और अपनी असाइनमेंट कंप्लीट करो, और हाँ मुझे भी थोड़ी हेल्प करो, मैं भी तो देखो तुम्हें कुछ आता है कि नहीं। हाँ हाँ पापा मुझे सब आता है। अच्छा क्या आता है तुम्हें? हाँ मैं मैथ्स में बहुत ज़्यादा अच्छा हूँ। अच्छा चलो सही है, बताओ फिर मुझे इस सवाल का क्या जवाब आएगा। उसने एक बहुत ही मुश्किल सा सवाल जैसे उसके आगे कर दिया और विंग तो जब बहुत आसान सा ही वो ऐड करने वाला ही सवाल था, लेकिन विंग तो बस बैठ गया और उसने छोटी छोटी लाइनें लिखाई थी और अब वो उन्हें अपनी फिंगर टिप से काउंट कर रहा था। Two plus four plus seven plus nine, और वो कर रहा था। वांग जी उसकी तरफ देख रहा था, क्या है, कर क्यों नहीं रहे? हाँ काउंटिंग कर तो रहा हूँ ना, बैठ करना तो इतनी आसानी से थोड़ा होगा। अच्छा तुम तो कह रहे थे तुम्हें सब आता है। हाँ तो मुझे आता है ना। और वांग जी ने एकदम से नोटबुक उसके आगे से खींच ली और उसने आधा मिनट भी तो नहीं लगाया था और उसने वो सवाल जैसे उसके आगे कर दिया था, ये देखो ये है इसका आंसर। और विंग जो अभी तक फिंगर टिप्स पे गिन रहा था, अच्छा मुझे, मैं भी तो ये कहने वाला था ट्वेंटी फाइव ही आता है ना। हाँ बड़ा ट्वेंटी फाइव आता है, तुम्हें पहले क्यों नहीं आया? वो मैं मैथ्स में थोड़ा सा वीक हूँ। अच्छा तुमने तो बोला था कि मैं बहुत अच्छा हूँ। हाँ वो तो बस मैंने बोल दिया था, और वैसे भी गरीब लोग जो होते हैं वो तो वीक ही होते हैं ना मैथ्स में। अब ये कौन सी लॉजिक हुई? अरे आप लोग अमीर लोग होते हैं, आपने तो पैसे गिनने होते हैं, आपने तो बिजनेस करना होता है, इसलिए आप लोग मैथ्स में ज़्यादा अच्छे होते हैं। और हम गरीब लोग, हमें क्या ज़रूरत पड़ी हम पैसे गिने या चीज़ों का हिसाब किताब रखें, तो हमने तो मैथ्स में वीक ही होना है ना। हाँ हर चीज़ का इल्ज़ाम बस गरीबी पे लगा दो, खुद कुछ नहीं करना। हाँ तो मैं गरीब हूँ ना।
हाँ तुम ज़्यादा ही गरीब हो, लेकिन पैसों से नहीं अक्ल से गरीब हो। क्या मतलब? कुछ भी नहीं। चलो काफ़ी रात हो चुकी है, तुम अपनी मामा से मिल गया हो, फिर हमें सोना भी है। क्या मतलब आज फिर से? हाँ तो और क्या, तुम्हें आज फिर मेरे साथ सोना होगा। मैं कितना ज़्यादा बीमार हूँ, कौन मेरा ख्याल रखेगा?
अच्छा सही है। और अब विंग जाके अपनी मामा को बताया था कि आज रात फिर से वो खड़ूस के साथ ही रहने वाला है। रात के आठ बज चुके थे और वांगजी तो बहुत ज़्यादा टाइम का पाबंद था। वो पूरे आठ बजे अपने रूम में जा चुका था विंग को लेके और उसने फिर से वही काम किया जो कि उसका फेवरेट था, यानी कि अपनी दोनों टांगें विंग के ऊपर रखी, अपना बाजू विंग के सीने पर और उसका बाजू अपने सर के नीचे रखा और उसे हक करके अब आराम से सो गया। और विंग तो बेचारा इतनी गर्मी में तो वैसे ही उसे गर्मी लग रही थी और ऊपर से वांग जी जो कि पहले बुखार में था उसको तो और ज़्यादा गर्मी लग रही थी, लेकिन बेचारा कर ही क्या सकता था, इसलिए वो भी चुपचाप बस लेट गया। और फिर रात के कोई दस ही बजे होंगे कि उसे एकदम से बहुत ज़्यादा घबराहट होना शुरू हो गई और उसकी आँख खुल गई थी और अचानक उसे याद आया, ओ नो, आज तो वो अपनी टैबलेट लेना ही भूल गया था, वो सप्रेसेंट जो वो रोज़ लेता था ताकि किसी को उसकी ओमेगा सेंड ना आ जाए। और आज तो जल्दी जल्दी में पूरा दिन वांग जी का ध्यान रखते रखते उसे ध्यान ही नहीं रहा था कि उसने अपनी मेडिसिन तो ली ही नहीं। और अब क्या होगा इस घर में वांग जी, उसके ब्रदर और हाँ वो शू यांग भी तो था, और वो तीनों अल्फ़ा थे। और अगर उनमें से किसी को पता चल गया कि विंग एक ओमेगा है तो फिर क्या करेगा वो। उसे बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही थी और उसे एकदम से गर्मी भी लग रही थी और पता नहीं क्यों उसे बहुत ज़्यादा घबराहट हो रही थी। और अब उसने मोबाइल निकाला और उस पर डेट देखी तो उसकी आंखें तो जैसे अब फटने वाली हो गई थी, यानी कि उसकी हीट आने में बस थोड़ा ही टाइम रह चुका था और आज उसने टैबलेट नहीं ली और अगर आज ही वो बीमार हो गया तो वो क्या करेगा। उसे एकदम से परेशानी होना शुरू हो गई और जो उसके सिम्टम्स थे उसे तो लग रहा था जैसे वो अपनी हीट में आने वाला है। अब वो क्या करेगा। वांगजी तो उसे एक पल के लिए भी खुद से अलग नहीं करता, वो कैसे अपने आप को हीट में हिसाब से प्रोटेक्ट करेगा। ओ नो, उसे कितनी ज़्यादा परेशानी हो रही थी। उसने वांगजी को देखा जो भी, भी आराम से उसे हक किए सो रहा था। विंग का दिल बहुत ज़्यादा घबरा रहा था, उसे प्यास भी लग रही थी, उसका तो जैसे परेशानी में गला ही सूख रहा था। उसने आराम से वांगजी को खुद से अलग किया और अब वो उठ के ढूंढता ढूंढता किचन में चला गया था। इतना बड़ा घर था और बेचारा बहुत मुश्किल से अब किचन में पहुंच गया था। उसने फ्रिज खोली और अब वो पानी की बोतल निकाल के पानी पी रहा था और तभी उसे पीछे से आवाज़ आई तो वो किचन में अकेला नहीं था, कोई और भी था जो किचन में था और वो शू यांग था जो अब हैरानी से विंग की तरफ देख रहा था। विंग तो बहुत ज़्यादा ही घबरा गया था। सर मैं मैं यहाँ पानी पीने आया था, I am sorry, मैं भी चला जाता हूँ। और शू यांग अब आहिस्ता आहिस्ता उसके करीब आता जा रहा था। अरे तुम इतना ज़्यादा डरते क्यों हो?
क्या बात है, पानी तो पिया ना, क्या मसला हो गया है? वो कुछ नहीं, कुछ नहीं। और अब शू यांग भी जैसे उसकी स्वीट सी स्मेल बहुत अच्छे से फील कर सकता था। और ये सेंट किसी अल्फ़ा की तो नहीं थी। उसे एकदम से पता चल जाना चाहिए था कि वो अल्फ़ा नहीं है, लेकिन वो अभी भी कंफ्यूज था क्योंकि वांगजी ने तो उसे बताया था कि विंग एक अल्फ़ा है। और हाँ, वो विंग की तरफ देखे जा रहा था। क्या क्या हुआ सर, कोई परेशानी है क्या? नहीं, कोई परेशानी नहीं है। वैसे तुम काफ़ी ज़्यादा ही क्यूट हो, एकदम इनोसेंट से, तुम्हें देख के कोई कह नहीं सकता कि तुम अल्फ़ा हो। हाँ सर, क्योंकि मैं गरीब हूँ ना। और अब उसने फिर से वही रटी रटाई कहानी जो कि वांगजी को सुनाई थी, शू यांग को भी सुना दी। और शू यांग को छोटा बच्चा थोड़ी था जो वांगजी की तरह उसकी बातों पे यकीन कर लेता, लेकिन वो चुप हो गया। और अब वो फिर से बस विंग को देख ही रहा था और विंग को तो फिर से बहुत ज़्यादा टेंशन हो रही थी। सर मैं जाऊँ क्या, गोल्डी बाबा अकेले हैं। अरे इतनी ज़्यादा भी क्या चलती है, मैं भी तो यहाँ पे अकेला हूँ। क्या मतलब? और अभी विंग कुछ बोलता इससे पहले ही शो यांग ने उसका हाथ ही पकड़ लिया था और उसने देखा विंग तो कितना ही ज़्यादा गर्म हो रहा था। तुम्हें बुखार है क्या? और वो अब उसका हाथ पकड़ कर जैसे उसे अपने करीब ही कर रहा था। नहीं सर, मैं एकदम ठीक हूँ, मुझे बुखार नहीं है, बस मुझे गर्मी लग रही है, मुझे जाना है सर प्लीज़। विंग अब बहुत ज़्यादा ही डर रहा था, उसकी चोरी पकड़े जाने वाली थी और उसका सच सामने आने वाला था। तो फिर तुम इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा हॉट क्यों हो रहे हो? तुम्हें किसी की ज़रूरत है क्या? मैं तुम्हारी हेल्प करूं? शू यांग तो अब उसे देख कर जैसे पूरा फ्लर्ट ही हो रहा था। नहीं, मुझे कोई हेल्प नहीं चाहिए, मुझे जाना है, जाने दो मुझे। चले जाना, क्या हो गया है, तुम डरते क्यों हो इतना? मुझे नहीं पता, मुझे जाना है, प्लीज़ मुझे जाने दें, गोल्डी बाबा अकेले हैं रूम में। और अब उसने डर के जैसे रोना ही शुरू कर दिया था। और शू यांग उसको देख रहा था जो कैसा ही अल्फ़ा था, जो छोटी छोटी बातों पे परेशान और रोने शुरू कर देता था। और अब उसने सोच लिया था ये कहीं से भी अल्फ़ा नहीं लगता, ये ज़रूर ओमेगा ही होगा। और अब वो जैसे ही विंग के करीब हो के उसे के पास किसी करने वाला था और विंग ने तो एकदम से आंखें बंद कर ली। वो कितना ही ज़्यादा डर गया था और उसका रंग तो जैसे एकदम पीले ही पड़ चुका था डर के मारे। और तभी किसी ने ज़ोर से जैसे कोई चीज़ नीचे फर्श पर फेंकी थी और एकदम से जैसे बहुत ज़ोर की आवाज़ आई थी।
और विंग ने जैसे एकदम से घबरा के आंखें खोली और शोयांग ने पीछे मुड़कर देखा। वांगजी तो जैसे गुस्से से लाल आंखें के शोयांग की तरफ देख रहा था जैसे उसे खा ही जाएगा। How dare you, आपकी हिम्मत भी कैसे हुई ब्रदर, मेरे मेरे यानी कि गोल्डी के बेबी सिटर के साथ ऐसा बिहेव करने की। क्या किया मैंने? कुछ भी तो नहीं किया। ये तुम्हारा बेबी सिटर तो खुद ही यहाँ पे आया था। मैं मैं तो पानी पीने आया था ना, मेरा गला सूख रहा था। और विंग तो अब बहुत ज़्यादा ही लड़खड़ा के बोल रहा था। हाँ तो क्या वो पानी पीने नहीं आ सकता? और आपने क्या सोचा कि वो अकेला है तो आप उसके साथ फ्री हो जाओगे? मैंने आपको पहले ही बोला था कि ये मेरा है, उससे दूर रहा करो, लेकिन आपको प्यार की ज़ुबान समझ नहीं आती। सुबह होने तो मैं बताऊंगा भाभी को कि उनका कज़न कितना घिरा हुआ है। क्या बताओगे तुम उन्हें? मैं सब बताऊंगा जो भी मैंने देखा। और अब शोयांग को डर ही लग रहा था कहीं सच में उसने बता दिया तो उसकी क्या इज्जत रह जाएगी। नहीं नहीं लिटिल वांग जी, ऐसा कुछ नहीं है, मैं कोई लिटिल नहीं हूँ, खबरदार जो मुझे लिटिल कहा। और दूर रहो उससे, मैं कहता हूँ बिल्कुल दूर हो जाओ।